Hello everyone, so my name is Kuldeep Singh Rathore and welcome in GATE Wallah platform. तो गाइज आप सबके लिए जो इन्फॉर्मेटिव सेशंस है वो मैं यहाँ पर आपको प्रोवाइड करवाता हूँ। एंड गाइज आप सबके लिए अभी ये जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रहने वाला है, क्योंकि अभी हाल ही फिलहाल आपने देखा होगा कि ISRO में काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हो रहे हैं। ISRO ने चंद्रयान थ्री मिशन को सक्सेसफुली कंप्लीट किया है। उसके बाद अगर आप देखोगे आदित्य एल वन मिशन भी लॉन्च हो चुका है और अभी वो एल वन पॉइंट की तरफ मूव कर रहा है। उसके बाद अगर आप देखोगे मंगलयान आने वाला है, गगनयान आने वाला है, शुक्रयान आने वाला है, बहुत सारे मिशन आ रहे हैं। और ये जो ISRO का चंद्रयान थ्री मिशन सक्सेसफुल हुआ, इसने जो यूथ है उसके अंदर भी एक आग जलाई है कि सर हमारा भी एम है, हम भी चाहते हैं कि ISRO में जाके वर्क करें और हम भी कंट्री के लिए कुछ अच्छा करें। मैंने देखा है कि हर कोई चंद्रयान थ्री मिशन जब हुआ था तो काफी लोगों ने सेलिब्रेट किया था। इवन अगर आप जो नॉर्मल से नॉर्मल जो वर्क करते हैं उनको भी पता था कि चंद्रयान थ्री हो है क्या और ISRO इस पर क्या वर्क कर रहा है। तो ये हमारी कंट्री के लिए काफी अच्छी न्यूज थी और उससे क्या होगा कि अब जो आने वाले यूथ है उसको एक अलग मोटिवेशन मिल रहा है। तो आज मैं आपको ISRO के जो Salary Structure से डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट के जो इंजीनियरिंग और डिप्लोमा स्टूडेंट से रिलेट करती है वो इस वीडियो में कंप्लीट बताने वाला हूँ और आपको एक आइडिया लग जाएगा कि अगर आप ISRO में जाके वर्क करना चाहते हैं तो आपको वहां पर क्या-क्या चीजें मिलती है, क्या-क्या Benefits मिलते हैं। और डेफिनेटली यार देखो, सैलरी अगर हम देखें तो प्राइवेट सेक्टर से कम भी हो सकती है, लेकिन मैं आप बात बताऊं ISRO में जो scientist का जो रुतबा होता है वो एक अलग ही होता है। अगर आप सोसाइटी में जाके किसी को बोलते हैं कि मैं ISRO में scientist की तरह वर्क कर रहा हूं तो आपको ज़्यादा वैल्यू मिलेगी। एंड डेफिनेटली गाइज ये जो वीडियो है इसमें काफ़ी ज़्यादा रिसर्च करी हुई है। जो भी डाटा है वो एवरेज डाटा लिया है, क्योंकि आप सबको पता है कि ये जो हर साल नोटिफिकेशन आते हैं तो थोड़ा बहुत सैलरी में वेरिएशन होता है, लेकिन यहाँ पे जो डाटा है वो एवरेज है, तो उसके हिसाब से यहाँ पे आप लोग इसको देखिएगा। तो गाइस सबसे पहले अगर हम यहाँ पर बात करें तो आपके लिए मैं बता दूं कि यहाँ पर जो ISRO है वो अभी काफी ज्यादा फ्यूचर पे वर्क करने वाला है, काफी सारे प्रोजेक्ट पे काम करने वाला है। और अगर हम इसके फर्स्ट Salary Structure पे बात करें तो जो scientist अभी चंद्रयान थ्री पे जो काम कर रहे थे उनकी सैलरी भी मैं आपको डिस्कस करूंगा। और इवन जो इंजीनियरिंग के बाद ISRO जो रिटन टेस्ट एग्जामिनेशन लेता है उसके बाद जो एंट्री होती है उसके बारे में बात करूंगा। देखो आप सबको पता है जब एंट्री हम करते हैं किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में तो सैलरी आपकी कम होती है, फिर धीरे धीरे आपके प्रमोशंस होते रहते हैं, आपको प्रमोशंस के बिहाफ पर आपका सैलरी जो है वो भी इंक्रीमेंट होता रहता है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे रिपोर्ट के हिसाब से ISRO का जो engineers है जो सैलरी है उनकी डिफरेंट डिफरेंट रेंज है। जैसे नॉर्मल अगर हम फर्स्ट सैलरी स्लैब देखें तो थर्टी सेवन थाउजेंड फोर हंड्रेड से लेकर सिक्सटी सेवन थाउजेंड है। अगर आप सीनियर scientist बन जाते हो, जैसे कि आप, आपको दो या तीन साल चार साल का एक्सपीरियंस हो जाता है और आप डिफरेंट डिफरेंट प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो, जैसे चंद्रयान पे काम कर रहे हो, तो वहां पर अगर आप सीनियर scientist बन जाते हो तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड से लेके एट्टी थाउजेंड सैलरी है। ये आपके जू, इस जूनियर लेवल के ऊपर होता है कि जब आप जूनियर लेवल पे एंट्री करते हैं या फिर आप डिप्लोमा वाले के लिए जो वैकेंसी निकली थी टेक्नीशियंस वगैरह की, तो उनके लिए ये Salary Structure होता है। जो इंजीनियरिंग ग्रेजुएट होते हैं उनके लिए अलग होता है, मैं अभी आपको वो भी डिस्कस करूंगा। अगर आप आउट आउटस्टैंडिंग scientist है, जैसे जो अगर आप बहुत ही ऊपर पोस्ट पे पहुंच जाते हो, जैसे आप पूरा मंगलयान मिशन जो उसको लीड कर रहे हो और आपको ऑलमोस्ट फाइव टेन फिफ्टीन ईयर का एक्सपीरियंस हो गया है, तब आप क्या करोगे कि आप आउट आउटस्टैंडिंग scientist में आ जाओगे और यहाँ पर आपको जो सैलरी है one lakh eighty two thousand. Engineering H अगर आप रहते हो इसमें one lakh forty four thousand के आसपास रहती है। इसके बाद scientist एंड इंजीनियर यहाँ पे एस जी आपको दिख रहा है जिसमें one lakh thirty one thousand and scientist and engineer S F जो है उसमें one lakh eighteen thousand salary है। ISRO का जो डिस्टिंग्विश scientist है अगर आप उनकी सैलरी देखोगे तो टू लाख पर मंथ है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे देखोगे ISRO के बहुत बड़े बड़े scientist जो पूरा का पूरा प्रोजेक्ट को लीड कर रहे हैं, उनके अंडर में तीन चार प्रोजेक्ट चल रहे हैं, तो उनका भी Salary Structure आपका इस रेंज में रहता है। Then इसके बाद अगर आप यहाँ पे देखेंगे जो scientist engineer एससी है, तो ये पोस्ट जो है वो आपने देखा होगा कि अभी GATE से भी निकली थी और उसके अलावा ISRO के दो नोटिफिकेशंस आए थे जिसमें वो डिफरेंट रिटन टेस्ट का एग्जामिनेशन कंडक्ट करके भी scientist को ले रहा था। तो उसकी जो पोस्ट होती है उसमें आपने देखा होगा कि fifty six thousand one hundred से लेके one lakh seventy seven thousand five hundred के आसपास आपकी सैलरी रहती है। अब कई बच्चे बोलेंगे कि सर ये फिफ्टी सिक्स थाउजेंड मिलता है या one lakh seventy seven thousand मिलता है। देखो ये सैलरी स्लैब है, इस सैलरी स्लैब का मतलब भी मैं आपको बता देता हूँ। जब आप इंटर करोगे तो fifty six thousand one hundred आपका सैलरी रहेगा। अगर आप बिना कोई प्रमो, प्रमोशन लिए इंटायर जो आपका करियर है ISRO में कंप्लीट कर देते हैं और जब आप रिटायर होंगे तो हर साल एक कुछ परसेंटेज का इंक्रीमेंट होता है और जब आप रिटायर होंगे तो आपकी salary one lakh seventy seven thousand five hundred per month के हिसाब से होगी। लेकिन अगर आपका प्रमोशन हो गया तो उसमें क्या करोगे, आप इस लेवल टेन की सैलरी स्लैब से अगले सैलरी स्लैब में इंटर कर जाओगे और फिर उसके हिसाब से आपको पेमेंट मिलेगा। जैसे अगर यहाँ पे देखोगे लेवल टेन की सैलरी है, लेकिन जो scientist engineer एस डी है उन वो लेवल इलेवन में आते हैं तो उनका सैलरी स्लैब sixty seven thousand seven hundred से लेके two lakh eighty eighty seven hundred के आसपास रहता है। तो ये क्या हुआ कि इनका प्रमोशन हो गया और यहाँ पे यहाँ पे भी स्पेशली ISRO एंट्री करता है, जो एमटेक वाले पीएचडी वाले होते हैं जिनको तीन चार साल का एक्सपीरियंस होता है उनके लिए स्पेशली यहाँ पे भी बुला सकता है और यहाँ से आप प्रमोशन करके भी आ सकते हो। तो यार ये आपका Salary Structure रहता है। इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी पोस्टें होती है जैसे टेक्नीशियन की फॉर्म में डिप्लोमा वगैरह जो बच्चे हैं या फिर टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी लेवल सेवन की निकलती है। लेवल थ्री में आपको twenty one thousand seven hundred से लेकर sixty nine thousand one hundred मिलता है। टेक्निकल असिस्टेंट में आपकी forty four thousand nine hundred से लेकर one lakh forty two thousand four hundred per month मिलता है। साइंटिफिक असिस्टेंट में अगर आप देखोगे तो forty four thousand nine hundred से लेकर one lakh forty two thousand four hundred के आसपास मिलता है। तो ये मान लीजिए आप scientist scientist साइंटिफिक असिस्टेंट की फॉर्म में ज्वाइन कर रहे हो तो आप इस कैटेगरी में बिलोंग करते हो। लेकिन मैं बता दूं, आप अगर इंजीनियरिंग स्टूडेंट हो, इंजीनियरिंग में हो, तो आप एससी वाली जो लेवल टेन की कैटेगरी थी उसमें आप जाते हो, डेफिनेटली गाइस ग्रुप ए के पास आपका होता है और सैलरी और Allowances भी आपको उसी के अकॉर्डिंग मिलता है। और यार isro के scientist का जो रुतबा है वो तो आपको पता ही है, ठीक है। गवर्नमेंट जॉब में जो रुतबा मिलता है वो डेफिनेटली होता है, प्राइवेट में मे भी आपको सैलरी ज़्यादा मिलती होगी, लेकिन वो जो पोजीशंस होती है, जो वो कंट्री को सर्व करने का जो रुतबा होता है वो एक अलग ही लेवल पे आपको डिफरेंट बनाता है, यूनिक बनाता है। यहाँ पे एचआरए अगर आप देखेंगे तो हाउस रेंट Allowances मिलते हैं। ये जनरली आपने देखा होगा कि कई पीएसयू में भी ये होता है twenty seven percent, thirty seven percent, तो जो भी आपका बेसिक पे होता है उसमें एचआरए भी होता है। इसके अलावा ट्रेवल करते हो आप तो जैसे सेकंड एसी का टिकट मिल रहा है और भी आपके डिपेंडेंट को मिल रहा है, तो ऐसे आपके ये सब Allowances होते हैं। डियरेंस Allowances आपके पास होते हैं, मेडिकल Allowances होते हैं, और भी जैसे जो गवर्नमेंट जो जॉब जो होते हैं, ऑफिसर्स होते हैं, उनकी जो Allowances रहते हैं उसी तरीके से आपको भी सारी फैसिलिटी मिलती है, सारे Benefits मिलते हैं। आप पीएफ वगैरह आप जितने भी Benefits देखो तो वो सारे Allowances ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे जो लेवल टेन के जो सैलरी पे जो होते हैं उनके हिसाब से आपको भी यहाँ पे मिल रहे होते हैं। और बा, बाकी Allowances डिपेंड करेंगे कि आप कौन से लेवल में हो। अगर आप लेवल सेवन की लेवल सेवन की सैलरी पे ज्वाइन करोगे तो उसके हिसाब से आपके Allowances के परसेंटेज वगैरह होते हैं। अगर आप लेवल टेन पे करोगे तो उसके हिसाब से मिलते हैं, लेवल इलेवन पे करोगे तो और ज़्यादा अच्छे होते हैं। डिपेंड करता है कि आप किस लेवल पे हो, उस हिसाब से आपके Allowances भी चेंज हो जाते हैं। इनकेस अगर आपका प्रमोशन हुआ तो प्रमोशन के साथ आपके Allowances भी चेंज हो जाते हैं। इसके बाद अगर हम गाइज मैं आपको बता दूं कि यार देखो isro में जो जॉब करना है, isro में scientist बनना एक बहुत ही प्रेस्टिजियस है आप लोगों के लिए। और अगर आप isro में जाके जॉब करते हो तो डेफिनेटली आप कंट्री को सर्व कर सकते हो और एक इंजीनियरिंग कम्युनिटी में भी आप सर्व कर सकते हो, हमारी कंट्री को एक वर्ल्ड में डिफरेंट पहचान दिला सकते हो। तो यार आप सैलरी को देखोगे तो हो सकता है आपको लगे यार प्राइवेट सेक्टर में बहुत बड़ी सैलरी होती है, लेकिन यार देखो जो कंट्री के लिए सर्व करना, उस पोजीशन पे जाना, वो पावर होना, वो वहाँ पे जो आपको कंट्री को सर्व करने का जो रुतबा होना, वो एक अलग चीज़ होती है। डेफिनेटली आप, आपको दोनों को चीज़ों को क्या करना पड़ेगा, दोनों को देखना पड़ेगा। तो ऐसे ही अगर आप देखोगे जो आईएएस ऑफिसर होते हैं उनकी भी सैलरी तो कमी होती है, बट उनके पास पावर होती है। तो सब चीज़ों को बैलेंस, वर्क लाइफ बैलेंस अगर आप देखोगे तो ये भी एक अच्छा अमाउंट ऑफ सैलरी है जिसमें आप डिसेंट लाइफ जी सकते हो। आगे भी मैं आप लोगों के लिए ऐसे बहुत सारे इन्फॉर्मेटिव वीडियो लेके आऊंगा। अगर आप स्टूडेंट कम्युनिटी से जुड़ना चाहते हो तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Kuldeep sir underscore PW Telegram channel. वहां पर आपको ऐसे स्टूडेंट भी मिल जाएंगे जो लास्ट ईयर isro में सेलेक्ट हुए हैं और आप उनसे भी बात कर सकते हो, उनसे अपना उनका एक्सपीरियंस जान सकते हो। वो डेफिनेटली आपकी एक अलग वे में हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। तो गाइज इसी के साथ मैं इस वीडियो को यहीं पे एंड करता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, thank you so much, take care, see you.